Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पुलिस SI भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार हिंदी के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपना एक मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुका है। आज अपना इसमें दूसरा नंबर का मॉडल पेपर है। प्रत्येक मॉडल पेपर में आपको 100 प्रश्न दिए जाते हैं जो आपके पेपर के अनुसार तैयार किए गए हुए होते हैं। नवीनतम पाठ्यक्रम पर यह आधारित है, इसलिए आपको रोजाना एक टेस्ट है वो जरूर देना है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। दोस्तों, हूबहू परीक्षा में ऐसा ही पेपर आएगा हिंदी का, ठीक है, पहला पेपर। तो देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द देशज है? यानी कि दोस्तों देशज यानी कि देश का जो शब्द है वो कौन सा है, यानी कि जिसकी उत्पत्ति देश से हुई है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए लोटा, ठीक है, लोटा है ये देशज शब्द है। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं अमीर, आदमी और कुर्सी, ये तीनों जो शब्द हैं ये तीनों दोस्तों अरबी भाषा के शब्द हैं। किसके हैं? अरबी भाषा के शब्द हैं। तो अपना इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कुली शब्द किस भाषा का है? कुली शब्द है ये कौन सी भाषा का है? तो दोस्तों ये तुर्की भाषा का शब्द है। कुली, कुली जो शब्द है ये तुर्की भाषा का शब्द है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तीन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए शक्कर तद्भव का तत्सम रूप होगा। दोस्तों शक्कर है ये तद्भव शब्द है और इस, इसका तत्सम रूप है वो क्या होगा? तो दोस्तों तत्सम यानी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि संस्कृत वाले जो शब्द होते हैं उनको तत्सम कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे शर्करा, यहाँ पे आपको दिख रहा है शर्करा, ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये शक्कर का तत्सम रूप होगा शर्करा, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, निम्न में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तद्भव शब्द का अपने को इसमें क्या करना है, चयन करना है। तो यहां पर देखिए दोस्तों तद्भव शब्द, ठीक है, चार ऑप्शन में से बताना है। तो यहां पे देखिए सूत, ठीक है, जो ये सूत है ये दोस्तों तद्भव शब्द है। इसके अलावा हृदय, सौभाग्य और सुगंध, ये तीनों दोस्तों तत्सम शब्द है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो अपना इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। पांच नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए अपयश और कलंक शब्दों का उचित अर्थ क्या है? अपयश और कलंक शब्दों का उचित अर्थ अपने को बताना है। तो अपयश का मतलब होता है दोस्तों स्थायी बदनामी और कलंक का मतलब होता है चरित्र पर अस्थायी दोष।
चरित्र पर अस्थायी दोष, कलंक और अपयश का मतलब होता है अस्थायी बदनामी। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट सिक्स नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए आजाद भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पंचशील सिद्धांत का प्रतिपादन किया। रेखांकित पदबंध है। तो दोस्तों यहाँ पे रेखांकित पदबंध कौन सा है? देखिए आजाद भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये दोस्तों रेखांकित है और ये पदबंध है, तो ये कौन सा पदबंध है वो अपने को बताना है। तो दोस्तों ये संज्ञा पदबंध है। तो अपना इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। सात नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राकेश, अंकित, विवेक और महेश नाटक देख रहे हैं, रचना के आधार पर वाक्य है। राकेश, अंकित, विवेक और महेश नाटक देख रहे हैं, रचना के आधार पर वाक्य है। तो ये कौन सा वाक्य है ये अपने को बताना है। तो दोस्तों ये साधारण वाक्य है। कौन सा वाक्य है? ये साधारण वाक्य है। दोस्तों साधारण जब कर्ता एक से अधिक हो परंतु क्रिया एक हो और उद्देश्य भी एक माना जाता है, तब दोस्तों ये साधारण वाक्य होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए राकेश, अंकित, विवेक और महेश, ये तीनों दोस्तों एक ही कार्य कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? देख रहे हैं, नाटक देख रहे हैं। ठीक है, तो अपना इसमें right answer A number option सही उत्तर। आठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए महिमा गीत गा रही है, अर्थ के आधार पर यह कौन सा वाक्य है? महिमा गीत गा रही है, अर्थ के आधार पर यह कौन सा वाक्य है? तो कौन सा वाक्य है ये? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विधानार्थक। कौन सा वाक्य है? विधानार्थक वाक्य है। यानी कि जब किसी वाक्य में किसी कार्य के करने या होने का सामान्य बोध हो तो वो दोस्तों क्या कहलाता है? विधानार्थक वाक्य कहलाते हैं। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कविता ने कविता सुनाई है, वाक्य किस काल का उदाहरण है? कविता ने कविता सुनाई है, वाक्य किस काल का उदाहरण है? तो दोस्तों ये उदाहरण है आसन्न भूतकाल का, क्योंकि सुनाने का कार्य है वो अभी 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 पूरा हुआ है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा आसन्न भूतकाल। नेक्स्ट दस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से उस शब्द का चयन कीजिए जिसका प्रयोग नित्य बहुवचन में ही होता है। बताइए जिसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है वो शब्द कौन सा है वो अपने को यहाँ पर बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हस्ताक्षर, हस्ताक्षर है ये सदैव दोस्तों बहुवचन में प्रयुक्त होता है। इसके अलावा जनता, लोहा और चांदी, ये तीनों शब्द दोस्तों हमेशा एक वचन में ही प्रयुक्त होते हैं। तो अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग रूप होगा।
सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग रूप है वो क्या होगा? तो दोस्तों वो होगा सुंदरी। क्या होगा? सुंदरी। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, मोहन ने पुस्तक पढ़ी थी, वाक्य में क्रिया की कौन सी वृत्ति व्यंजित हुई है? मोहन ने पुस्तक पढ़ी थी, वाक्य में क्रिया की कौन सी वृत्ति व्यंजित हुई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है संकेत सूचक। संकेत सूचक वृत्ति है वो व्यंजित हुई है। तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए छात्र खेलकर मैदान चले गए, यहाँ पे खाली स्थान क्या है, में क्या आएगा वो अपने को बताना है। रिक्त स्थान में किस परसर्ग का प्रयोग होगा, यानी कि यहाँ पर रिक्त स्थान में क्या आएगा वो अपने को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर अता, अपादान कारक का प्रयोग हुआ है, यानी कि छात्र खेलकर मैदान से चले गए, तो अपना इसमें राइट आंसर से आएगा, यानी कि सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मित्रों, इसमें चौदह नंबर का प्रश्न है, वाच्य के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? वाच्य के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए कृतवाच्य में सकर्मक और अकर्मक दोनों क्रियाओं का प्रयोग होता है, बिल्कुल सही है। कर्मवाच्य में केवल सकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है, बिल्कुल सही है। भाववाच्य में केवल अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है, ये भी बिल्कुल सही है। भाववाच्य में क्रिया सदैव बहुवचन में प्रयुक्त होती है, ये अपना दोस्तों अपना इसमें गलत दे रखा है। दोस्तों भाववाच्य की क्रिया सदैव एक वचन, पुल्लिंग एवं अन्य पुरुष में ही प्रयुक्त होती है, तो यहाँ पे बहुवचन है वो गलत दे रखा है, तो अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए पंद्रह नंबर का प्रश्न है, पक्षी आकाश में उड़ते हैं, वाक्य में वाच्य है, तो कौन सा वाच्य है? तो दोस्तों इसमें कृतवाच्य है। क्या है? कृतवाच्य है, तो अपना इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दिनांक के साथ महीने का नाम लिखने पर महीने के नाम के बाद किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों कौन से चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? जैसे अपन डेट लिखते हैं तो दोस्तों महीने का नाम लिखने पर महीने के नाम के बाद दोस्तों कौन सा चिन्ह है? अर्धविराम का, सॉरी अल्प विराम का चिन्ह इसमें क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। अर्धविराम नहीं, अल्प विराम का प्रयोग इसमें किया जाता है। तो इसका right answer B number option सही उत्तर। आगे देखिए, नाटक के संवादों को लिखते समय पात्र के नाम से आगे किस चिन्ह का प्रयोग होता है? नाटक के संवादों को लिखते समय पात्र के नाम के आगे किस चिन्ह का प्रयोग होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है निर्देशक चिन्ह का इसमें क्या होता है, प्रयोग होता है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 18 नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए अप प्लस में का शुद्ध संधि युक्त शब्द क्या है, बताइए।
अप प्लस में का शुद्ध संधि युक्त शब्द कौन सा होगा? तो दोस्तों वो होगा अम्मे। क्या हो जाएगा? अम्मे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए तनवंगी में संधि है, तनवंगी में कौन सी संधि है? तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया है कि य, र, ल, व के आगे अगर आधा कटा हुआ अक्षर आ जाए तो उसमें यण संधि का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों व के आगे आधा कटा हुआ अक्षर है तो यहाँ पर दोस्तों यण संधि का इसमें प्रयोग हुआ है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 20 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों चतुह प्लस काट का सही संधि शब्द होगा। चतुह प्लस काट का सही संधि शब्द कौन सा होगा? तो वो होगा दोस्तों कौन सा? तो वो हो जाएगा दोस्तों इसमें चतुष्काष्ट, सॉरी चतुष्काट। कौन सा हो जाएगा? चतुष्काट। इसमें विसर्ग संधि का क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे निह प्लस शरण का सही संधि शब्द होगा। बताइए निह प्लस शरण यानी कि निस्सरण, इसमें भी दोस्तों क्या होगा? इसमें भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है, तो निस्सरण आधा स हो जाएगा दोस्तों इसमें। ये देखिए यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे चतुर्दिक शब्द का संधि विच्छेद होगा। चतुर्दिक शब्द का संधि विच्छेद है वो क्या हो जाएगा, वो अपने को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए चतुह प्लस दिक, चतुह प्लस दिक, तो यानी कि दोस्तों इसमें राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर देखिए डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों इसमें यदि ई या उ के बाद च या छ आने पर ये किसमें परिवर्तित हो जाते हैं? तो दोस्तों किसमें परिवर्तित हो जाते हैं? तो दोस्तों ये आधे स, जो शेर वाला से है, ठीक है, शेर वाला जो स है, ठीक है, इसमें परिवर्तित हो जाते हैं ये आधा से में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 24 नंबर का प्रश्न है, भावुक शब्द का संधि विच्छेद होगा। भावुक शब्द का, भावुक शब्द का संधि विच्छेद है वो क्या होगा, वो अपने को बताना है। तो दोस्तों बहु प्लस उक, बहु प्लस उक, तो दोस्तों इसमें कौन सी संधि का प्रयोग हुआ है बताइए। तो दोस्तों इसमें अयादि संधि का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए न्याय शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है, न्याय शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है? तो दोस्तों इसमें देखिए नी प्लस आय, नी प्लस आय, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है इसमें किन वर्णों की संधि हुई है यह बताना है दोस्तों यहाँ पे। तो दोस्तों अपने को यहाँ पर देखिए ई प्लस आ, ई प्लस आ का इसमें क्या हुआ है, मेल हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि नी प्लस आय, ठीक है। तो यहाँ पे नी में से तो ई निकला और आय में से आ निकला, यानी कि ई और आ का इसमें क्या हुआ है, आ, मेल हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 26 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए अभिप्सा का सही संधि विच्छेद है, अभिप्सा का सही संधि विच्छेद है वो कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अभि प्लस इप्सा, इसमें दीर्घ स्वर संधि का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, अभि प्लस इप्सा, यानी कि बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दही बड़ा सामासिक पद में समास है, यानी कि दही में डूबा हुआ बड़ा, दही में डूबा हुआ बड़ा। दोस्तों इसमें तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है और वो भी कौन सा, तो दोस्तों लुप्त पद तत्पुरुष समास, यानी कि इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें राजनीतिज्ञ सामासिक पद में समास है, राजनीतिज्ञ सामासिक पद में समास है, तो वो कौन सा समास है? तो दोस्तों इसमें समास कौन सा हो जाएगा, तो इसमें उपपद तत्पुरुष समास का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है। तो दोस्तों राजनीतिज्ञ यानी कि राजनीति को जानने वाला, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है उपपद तत्पुरुष समास। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अनुदेश सामासिक पद का समास विग्रह होगा। अनुदेश का अगर अपन समास विग्रह करें तो क्या हो जाएगा, यानी कि निर्देश के अनुसार इसमें अवयवी भाव समास का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है। तो अपना इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तीस नंबर का प्रश्न है, संकटापन्न शब्द में समास है, संकटापन्न शब्द में समास है, तो कौन सा समास है वो अपने को यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर देखिए मित्रों, देखिए संकटापन्न शब्द में समास है, तो दोस्तों इसका विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा, संकट को आपन्न, क्या हो जाएगा, संकट को आपन्न। यहाँ पे कर्म तत्पुरुष समास का इसमें क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से सामासिक पद की दृष्टि से असमूहित शब्द है, निम्न में से सामासिक पद की दृष्टि से असमूहित शब्द है, तो वो कौन सा है, तो वो है दोस्तों इसमें ग्रामगत। कौन सा हो जाएगा, ग्रामगत, ठीक है, याद रखना इसमें। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ग्राम को गत। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें बत्तीस नंबर का प्रश्न है, पंचामृत सामासिक पद में समास है पंचामृत। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों पांच अमृत अमृतों का समूह है, पांच अमृतों का समूह है, जैसे घी, दूध, दही, शहद और गंगा जल का मिश्रण है, उसको बोलते हैं दोस्तों पंचामृत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें बहुव्रीहि समास का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तैंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए चरितार्थ सामासिक पद का सही समास विग्रह है। चरितार्थ सामासिक पद का सही समास विग्रह कौन सा है, तो वो समास विग्रह हो जाएगा दोस्तों। देखिए चरित हो गया है जो, चरित हो गया है जो अर्थ, तो दोस्तों चरितार्थ यानी कि इसमें कर्मधारय समास का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है, चरित हो गया है जो अर्थ, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए शाखा मृग सामासिक पद का सही समास विग्रह क्या होगा। शाखा मृग यानी कि शाखाओं पर दौड़ने वाला मृग कौन होता है, तो वो है वानर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें देखिए बहुव्रीहि समास का इसमें प्रयोग हुआ है। आगे देखिए इसमें पैंतीस नंबर का प्रश्न है, धर्म प्राण समस्त पद का सही समास विग्रह होगा। धर्म प्राण समस्त पद का सही समास विग्रह है वो होगा, तो वो कौन सा होगा, वो हो जाएगा दोस्तों प्राणों में है धर्म जिसके, यानी कि इसमें कर्मधारय समास का इसमें क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए परिंदा शब्द में प्रत्यय है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पर प्लस इंदा, दोस्तों इसमें प्रत्यय कौन सा है, तो दोस्तों इसमें इंदा प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है, इंदा प्रत्यय है, और ये उर्दू भाषा का प्रत्यय है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सैंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए मिठास शब्द तद्धित प्रत्यय का भेद है। मिठास शब्द तद्धित प्रत्यय का भेद है, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मिठास ये भाववाचक तद्धित प्रत्यय का भेद है, ठीक है, मीठा प्लस आस, तो इसका right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उनतावाचक, उनतावाचक तद्धितांत का चुनाव कीजिए, उनतावाचक तद्धितांत का चुनाव कीजिए, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मंडली यानी कि मंडल प्लस ई, तो इसमें उनतावाचक तद्धितांत का अपने को चुनाव करना था, तो मंडली इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मंडल प्लस ई, ठीक है, स्त्री बोधक तद्धित प्रत्यय, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए उनचालीस नंबर प्रश्न है, किस शब्द में उर्दू भाषा का प्रत्यय जुड़ा हुआ है, कौन से शब्द में उर्दू भाषा का प्रत्यय जुड़ा हुआ है, तो यहां पर देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मर्दाना, ठीक है, मर्दाना यानी कि मर्द प्लस आना, ठीक है, यहाँ पे जो संस्कृत भाषा का इसमें प्रत्यय जुड़ा हुआ है आना, तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नांकित में से कौन सा शब्द कृत प्रत्यय से बना है? तो कौन सा शब्द है वो कृत प्रत्यय से बना है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए झपकी, यहाँ पे आपको दिख रहा है झपकी, ठीक है, झपक प्लस ई, ठीक है, यानी कि अगर अपन इसका वो करें तो दोस्तों झपकना हो जाएगा, ठीक है, तो झपक प्लस ई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें इकतालीस नंबर का प्रश्न, देखिए पाश्चात्य शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय है। पाश्चात्य शब्द में मूल और प्रत्यय कौन सा है वो अपने को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों मूल शब्द तो है पाश्चात्य और इसमें प्रत्यय है यह, तो अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों परीक्षा में आपको सौ प्रश्न मिलेंगे हिंदी के, ठीक है, अगर आप वो सही करना चाहते हैं तो रोजाना मेरे साथ में टेस्ट दीजिए, और टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाऊं तो आपको वो भी ध्यान से देखने हैं। आगे देखिए अकेला शब्द में प्रत्यय है, अकेला शब्द में प्रत्यय कौन सा है? तो दोस्तों इसमें देखिए एक प्लस एला, एक प्लस एला यानी कि अकेला, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, सॉरी सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए स्वस्थ शब्द में प्रत्यय है, स्वस्थ शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो दोस्तों देखिए सौ प्लस स्त, ठीक है, सौ प्लस स्त, ठीक है, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है स्त, स्त प्रत्यय लगा हुआ है इसमें, कौन सा स्त प्रत्यय लगा हुआ है। आगे देखिए इच्छुक शब्द में प्रत्यय है, इच्छुक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो दोस्तों इच्छा प्लस उक, इच्छा प्लस उक, तो यानी कि उक इसमें क्या लगा हुआ है? प्रत्यय लगा हुआ है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 45 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए उर्दू भाषा का उपसर्ग गैर किस अर्थ का द्योतक है? उर्दू भाषा का उपसर्ग गैर किस अर्थ का द्योतक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रहित भिन्न, तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें छियालीस नंबर का प्रश्न है, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है तो वो कौन सा है? तो दोस्तों चिर प्लस आयु, इसमें दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है, चिर प्लस आयु, तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए स्वाभिमान शब्द में उपसर्ग है, स्वाभिमान शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो दोस्तों सौ प्लस अभिमान, सौ प्लस अभिमान, इसमें दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो दोस्तों सौ प्लस अभिमान, तो यहाँ पे उपसर्ग कौन सा हो जाएगा? सौ। तो यानी कि ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 48 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित शब्दों में से किसमें विदेशी उपसर्ग लगा है? तो विदेशी उपसर्ग है वो किसमें लगा है वो अपने को बताना है। तो यहाँ पर देखिए मित्रों, देखिए बे, बे है ये एक क्या है? विदेशी उपसर्ग है, ठीक है, यानी कि बे प्लस ईमान, ठीक है, बे प्लस ईमान, ठीक है। तो यहाँ पे बे है ये विदेशी उपसर्ग है और बाकी सभी में दोस्तों संस्कृत भाषा के उपसर्ग लगे हुए हैं। तो अपना इसमें right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उत्कृष्ट में, उत्कृष्ट में कौन सा उपसर्ग लगा है? तो दोस्तों उत्कृष्ट में कौन सा उपसर्ग लगा है? तो दोस्तों देखिए उद प्लस कृष, उद प्लस कृष, उत्कर्ष। तो दोस्तों इसमें उद उपसर्ग लगा है, कौन सा? उद। तो अपना इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, उद उपसर्ग। उत मत कर देना, उद उपसर्ग लगेगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए इसमें उद्योग में कौन सा उपसर्ग लगा है? उद्योग में दोस्तों उत उपसर्ग लगा है, कौन सा? उत उपसर्ग लगा है। आगे देखिए इसमें किस शब्द में बे उपसर्ग का प्रयोग सही से नहीं हुआ है? दोस्तों देखिए अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था बेईमान, ठीक है, इसमें बे उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। इसके अलावा देखिए बेदर्द, बेजुबान और बेकायदा, ठीक है, तो बेकायदा नहीं होता, क्या होता है बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बेकायदा है तो यहाँ पे जो कायदा ये उर्दू शब्द है, ठीक है, तो यहाँ पर इसमें या तो अलकायदा जुड़ेगा या बाकायदा जुड़ेगा, या यानी कि या तो अल जुड़ेगा या बा जुड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों बेकायदा ये गलत दे रखा है, बाकी और तीनों इसमें सही है, तो अपना इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बावन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, देखिए निर्निमेष शब्द का यानी शब्द में कौन सा उपसर्ग है? निर्निमेष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो दोस्तों इसमें उपसर्ग हो जाएगा यानी कि निर प्लस निमेष, यानी कि बिना पलकों के झपकाएं। तो दोस्तों निर उपसर्ग का इसमें क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है, तो अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित में से किस शब्द में दो से अधिक उपसर्ग हैं? तो दो से अधिक उपसर्ग है वो किसमें है? तो दुर्व्यवहार में है साहब। किसमें है? दुर्व्यवहार में। दोस्तों दुर उपसर्ग एक, दूसरा है दुर प्लस वी, दूसरा उपसर्ग है इसमें वी, और तीसरा उपसर्ग है दोस्तों इसमें कौन सा? तो वो है अव।
ठीक है, और इसमें हार है वो क्या है? मूल शब्द है। तो इसमें दो से अधिक उपसर्ग लगे हुए हैं दुर्व्यवहार में, एक दुर, दूसरा वी, तीसरा अव और चौथा मूल शब्द है इसमें हार। ठीक है, तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कौन सी क्रिया गत्यर्थक अकर्मक क्रिया है? कौन सी क्रिया गत्यर्थक अकर्मक क्रिया है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए चलना, ये गति कर रही है साथ में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। पचपन नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे, आप स्वतंत्रता संग्राम के अग्रदूत माने जाते हैं। रेखांकित पद, रेखांकित शब्द में सर्वनाम है और यहाँ पे रेखांकित शब्द कौन सा है? आप, यानी कि आप में आप यहाँ पे जो शब्द दे रखा है ये कौन सा सर्वनाम है? तो दोस्तों ये सर्वनाम हो जाएगा अन्य पुरुषवाचक, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उत्साह शब्द का विशेषण है, उत्साह शब्द का विशेषण है वो क्या होगा? तो दोस्तों वो होगा उत्साही, तो अपना इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सत्तावन नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, कश्मीरी सेब में विशेषण है, कश्मीरी सेब में विशेषण है तो वो कौन सा विशेषण है? तो दोस्तों इसमें व्यक्तिवाचक विशेषण है। कौन सा विशेषण है? व्यक्तिवाचक विशेषण है, यानी कि जिन विशेषण शब्दों का निर्माण व्यक्तिवाचक संज्ञा से होता है, यहाँ कश्मीर शहर विशेष्य होने के कारण व्यक्तिवाचक विशेषण है, तो अपना इसमें right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस वाक्य में प्रेरणार्थक क्रिया है? किस वाक्य में प्रेरणार्थक क्रिया है? तो यहाँ पे देखिए, किसान खेत के सूखे पेड़ कटवा रहा है, किसान खेत के सूखे पेड़ कटवा रहा है, ये दोस्तों प्रेरणार्थक क्रिया है, तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, रूप के अनुसार क्रिया विशेषण के कितने प्रकार हैं? रूप के अनुसार क्रिया विशेषण के कितने प्रकार हैं? तो दोस्तों तीन प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? मूल क्रिया विशेषण, यौगिक क्रिया विशेषण और तीसरा है कारण या स्थानीय क्रिया विशेषण। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का, सॉरी बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, तीन प्रकार के हैं। आगे देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें समुच्चय बोधक अवयव का प्रयोग हुआ है? तो किसमें समुच्चय बोधक अवयव का प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, समुच्चय बोधक अवयव का प्रयोग, मैं अवश्य जाऊंगा परंतु खाऊंगा नहीं, इसमें दोस्तों समुच्चय बोधक अवयव का प्रयोग हुआ है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आप अपनी तैयारी का आकलन भी साथ में कर सकते हैं। देखिए, राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा है, राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा है तो वो कौन सी है बताइए। तो दोस्तों राष्ट्रीय क्या हो जाएगी? राष्ट्रीय भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। आगे देखिए, संसद शब्द है, यहाँ पे देखिए संसद शब्द है तो ये समूहवाचक संज्ञा है, संसद, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। समूहवाचक यानी कि सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तिरसठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए कौन क्या सर्वनाम के किस भेद के अंतर्गत आते हैं? कौन क्या सर्वनाम के किस भेद के अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं दोस्तों प्रश्नवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आते हैं। आगे देखिए निम्न में से कामदेव का पर्यायवाची नहीं है, तो कामदेव का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे देखिए मीन केतु, कृदप, इसमें देखिए कृदप, मार, ये तीनों दोस्तों कामदेव के पर्यायवाची हैं। यहाँ पे मुकुंद दे रखा है, ये भगवान श्री कृष्ण के पर्यायवाची हैं। तो अपना इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए काक का पर्यायवाची शब्द है, काक का पर्यायवाची, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों पिसुन, पिसुन है, ये काक का पर्यायवाची शब्द है, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। पिसुन है, ये काक का पर्यायवाची है। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हरित, पारावत और परेवा, ये तीनों हैं, ये तीनों दोस्तों कबूतर के पर्यायवाची हैं। तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। छियासठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए कौन सा शब्द पत्नी का पर्यायवाची नहीं है? कौन सा शब्द पत्नी का पर्यायवाची नहीं है? तो अपना यहाँ यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों गृहमणि, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है गृहमणि, ये दोस्तों पत्नी का पर्यायवाची है, ये नहीं है, ये दीपक का पर्यायवाची है। किसका है? दीपक का। पत्नी के पर्यायवाची दोस्तों यहाँ पे देखिए दे रखे हैं कुलांगना, परिणीता, दारा, ये तीनों दोस्तों पत्नी के पर्यायवाची हैं। तो अपना इसमें C number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए नरक का पर्यायवाची नहीं है, नरक का पर्यायवाची नहीं है, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए दोस्तों नरक का पर्यायवाची नहीं है, तो देखिए यहाँ पे ख दे रखा है, ठीक है, ख है, यह स्वर्ग और आकाश का पर्यायवाची माना जाता है, ख, ठीक है। बाकी नरक का यमालय, जहन्नुम और दोजख, ठीक है। तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बर्बर शब्द का सही विलोम क्या होगा? तो बर्बर शब्द का विलोम हो जाएगा दोस्तों सभ्य, तो अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 69 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए सृष्टि का विलोम है, तो सृष्टि का विलोम क्या हो जाएगा? सृष्टि का विलोम हो जाएगा विनाश, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए ध्वंस शब्द का विलोम बताइए, तो ध्वंस शब्द का विलोम है वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा दोस्तों निर्माण है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सरुजता का विलोम शब्द हो क्या होगा? सरुजता का विलोम शब्द क्या होगा? तो दोस्तों क्या होगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों इसमें निरुजता, क्या हो जाएगा? निरुजता। तो अपना इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें आदि व्याधि आदि व्याधि संस्कृत शब्दों का क्रमशः सही अर्थ किस क्रम में है? तो दोस्तों आदि का मतलब क्या होता है? आदि का मतलब होता है दोस्तों मानसिक कष्ट और व्याधि का मतलब होता है शारीरिक कष्ट। तो अपना इसमें right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, समा समी शब्द का सही अर्थ भेद है। समा समी शब्द का सही अर्थ भेद है तो वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा दोस्तों समा का मतलब होता है मोमबत्ती और समी का मतलब होता है खेजड़ी। तो अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए चौहत्तर नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए तृण और दूसरा दे रखा है त्राण शब्द का सही अर्थ भेद कौन सा है? बताइए। तृण और त्राण शब्द का सही अर्थ भेद है वो कौन सा है? तो देखिए तृण का मतलब होता है तिनका और त्राण का मतलब होता है मुक्ति। तो अपना इसमें C number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए उदक और उदक शब्द का सही अर्थ भेद क्या है? उदक का मतलब होता है क्या? तो दोस्तों उदक का मतलब होता है जल और उदक का मतलब होता है जिसमें आधा द है उसका मतलब होता है उत्तर दिशा। तो अपना इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तैरने की इच्छा वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा तो वो कौन सा शब्द होगा? तो वो होगा दोस्तों तितीर्षा। तो अपना इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सतहत्तर नंबर प्रश्न है, कुहू शब्द के लिए वाक्यांश है। कुहू शब्द के लिए वाक्यांश है तो दोस्तों वो हो जाएगा इसमें अमावस्या की रात, अमावस्या की रात, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए युद्ध की इच्छा रखने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा तो वो शब्द कौन सा होगा? तो वो होगा जो दोस्तों इसमें युयुत्सु, युयुत्सु यानी कि युद्ध की इच्छा रखने वाला, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए परिवाजरक एक शब्द के लिए वाक्यांश होगा, परिवाजरक यानी कि दोस्तों भ्रमण करने वाला संन्यासी, उसको बोलते हैं परिवाजरक। तो अपना इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए प्राश्रित सपने हूं सुख नहीं, प्राश्रित सपने हूं सुख नहीं, लोकोक्ति की मूल संवेदना क्या है? तो लोकोक्ति की मूल संवेदना क्या है? तो दोस्तों पराधीनता अभिशाप है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए आंख का काजल होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आंख का काजल होना यानी कि अत्यधिक प्रिय होना, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए आकाश कुसुम मुहावरे का सही अर्थ है, आकाश कुसुम मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो वो हो जाएगा दोस्तों इसमें अनहोनी बात होना, अनहोनी बात होना, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सूरज धूल डालने से नहीं छिपता लोकोक्ति का सही अर्थ है। सूरज धूल डालने से नहीं छिपता लोकोक्ति का सही अर्थ है। तो लोकोक्ति का सही अर्थ क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा दोस्तों अवरोध पैदा करने से महापुरुषों के गुण नहीं छिपते। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौरासी नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से कौन सी लोकोक्ति है? निम्न में से कौन सी लोकोक्ति है? तो दोस्तों देखिए हर मर्ज की दवा, हर मर्ज की दवा ये दोस्तों लोकोक्ति है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें आ, बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, भेड़िया दसान मुहावरे का सही अर्थ है। भेड़िया दसान मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ हो जाएगा दोस्तों अंधानुकरण करना, अंधानुकरण करना, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उड़ता तीर झेलना मुहावरे का सही अर्थ है, तो इसका मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों दूसरों के संकट को अपने ऊपर लेना। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें मुफ्त का चंदन घिसे मेरे नंदन लोकोक्ति का सही अर्थ है। मुफ्त का चंदन घिसे मेरे नंदन लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो लोकोक्ति का सही अर्थ हो जाएगा दोस्तों वो है मुफ्त में मिली वस्तु का दुरुपयोग करना। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अट्ठासी नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए, निम्न में से किस क्रमांक में अंग्रेजी परिभाषिक शब्द के सामने उसका सही समकक्ष हिंदी शब्द है? निम्न में से किस क्रमांक में अंग्रेजी परिभाषिक शब्द के सामने उसका सही समकक्ष हिंदी शब्द है? एक सही दे रखा है, वो कौन सा है वो अपने को यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए पेड, पेड का मतलब होता है प्रदत्त, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें निम्न में से यहाँ पे देखिए, निम्न में से प्रस्ताव हिंदी पारिभाषिक शब्द के लिए उसका सही समकक्ष अंग्रेजी शब्द क्या है? प्रस्ताव, प्रस्ताव का अंग्रेजी शब्द बताना है अपने को। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये हो जाएगा मोशन, ठीक है, ये दोस्तों प्रस्ताव का आ, सही अंग्रेजी शब्द हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, संविदा का अर्थ गो, घोतक समानार्थी अंग्रेजी शब्द है। संविदा, संविदा को इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों क्या, उसको बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, चरम सीमा का अर्थ गोतक अंग्रेजी शब्द है, तो वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा दोस्तों जेनेथ, जेनेथ, ठीक है, चरम सीमा यानी कि टॉप, तो इसका right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का अपने को इसमें क्या करना है, चयन करना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, पत्नी, ये जो शब्द दे रखा है ये शुद्ध शब्द है, बाकी और सारे इसमें गलत दे रखे हैं। आगे देखिए इसमें तिरानवे नंबर का प्रश्न, निम्न में से अशुद्ध शब्द कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अशुद्ध शब्द बताना है, तो अशुद्ध शब्द हो जाएगा दोस्तों इसमें शरबत, शरबत र पूरा आएगा इसमें, तो अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, तो शुद्ध शब्द कौन सा है इसमें? तो यहाँ पे देखिए दयावान जो शब्द दे रखा है ये बिल्कुल शुद्ध शब्द है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 95 नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए, तो अशुद्ध शब्द हो जाएगा दोस्तों इसमें अहोरात्रि, अहोरात्रि है ये अशुद्ध शब्द है, बाकी सारे के सारे शुद्ध हैं इसमें। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे छियानवे से सौ प्रश्न तक नीचे दिए गए प्रश्न के वाक्यों को चार भागों में विभाजित किया गया है, जिनमें से एक भाग अशुद्ध है। अशुद्ध वाले भाग को अपने को क्या करना है, चयन करना है। 96 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, काम के सिलसिले में अक्सर मुझे व मेरे भाई साहब को शहर से बाहर रहना पड़ता है। बताइए, तो यहाँ पर देखिए रहना पड़ता है, ये दोस्तों गलत दे रखा है। यहाँ पर दोस्तों जानना पड़ता है, ये होता तो ये सही होता, यानी कि अपने डी पार्ट में क्या है, गलती है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, स्टेशन पर उतरते ही अखिल ने इस प्रकार देखा मानो उसे कोई लेने गया हो। अब बताइए दोस्तों कौन से पार्ट में गलती है? तो यहाँ पे देखिए लेने गया हो नहीं, लेने आया हो, लेने आया हो, तो यहाँ पे गया है ये गलत दे रखा है, तो अपना डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, उसकी अलौकिक योग्यता के कारण सभी लोग उसे मानते हैं, कोई त्रुटि नहीं। बताइए कौन से पार्ट में गलती है? तो दोस्तों उसकी अलौकिक योग्यता के स्थान पर उसकी असाधारण योग्यता था तो ये सही होता, तो अपना इसमें ए नंबर गलत नहीं होता, लेकिन अब ए नंबर गलत है, अलौकिक योग्यता गलत दे रखा है। आगे देखिए, अब वह पौधा बड़ा विशाल वृक्ष बन गया है, कोई त्रुटि नहीं। बताइए कौन से पार्ट में गलती है? तो यहाँ पे बड़ा विशाल वृक्ष यानी कि बड़ा और विशाल एक ही है, तो दोस्तों यहाँ पे बड़ा को हटा देने पर ये वाक्य है वो क्या हो जाएगा, शुद्ध हो जाएगा। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर अभी ये तो, तो ये बी नंबर का ऑप्शन है वो अशुद्ध है, तो अपना राइट आंसर भी बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। सौ नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, देखो यदि आप अपनी और अपनी परिवार की भलाई चाहते हो तो तुरंत यहाँ से चले जाओ। बताइए कौन से पार्ट में गलती है? यहाँ पे देखिए अपने, अपनी परिवार की, तो दोस्तों अपने परिवार की होता तो यहाँ पे सही होता, लेकिन यहाँ पे अपनी दे रखा है, अपनी के स्थान पर अपने होते होता। ठीक है, तो अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये मॉडल पेपर मैंने आपको करवा दिया है। मॉडल पेपर आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और रोजाना आपको एक मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य देना है, ये आपको इसमें याद रखना है दोस्तों। और जीके के मॉडल पेपर भी दो कंप्लीट हो चुके हैं और ये भी दो कंप्लीट हो चुके हैं, तो आप ज़रूर पिछले मॉडल पेपर है वो ज़रूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।